हाँ।
स्वामी जी मैं 2001 से आपको थोड़ा थोड़ा देखती थी टीवी पे।
अच्छा।
तो दो बच्चे हो गए थे मेरे, उसके बाद भी मेरी प्रॉब्लम ना Menses Period ड्रॉप में आता था बस एक दिन।
ओ,
तो मैं डॉक्टर के अल्ट्रासाउंड वगैरह कराया तो उन्होंने कहा आपके फाइब्रॉइड्स हो गए हैं अब।
ये रसोली हो जाती है छोटी छोटी, और वो वो भी मल्टीपल फाइब्रॉइड्स।
हाँ मल्टीपल थे। तो उन्होंने वैसे बोला था कि फर्स्ट बेबी सेकंड बेबी के बाद आपके निकल जाएंगे, लेकिन वो वैसी की वैसी प्रॉब्लम रही मेरी। तो उसके बाद धीरे धीरे आपका जो टीवी पे आस्था या संस्कार पे थोड़ा थोड़ा आता था, मैं पाँच पाँच मिनट शुरू कर दिया करना।
हाँ।
तो करती रही करती रही टाइम, फिर आप बोलते थे कि टाइम बढ़ा दो, अगर आपका रोग बढ़ा है तो टाइम बढ़ाते जाओ।
हाँ,
तो मैं टाइम बढ़ाती गई, पंद्रह मिनट, फिर आधा घंटा, फिर मैं का, घर का काम करते करते भी करती रहती थी कपालभाति।
क्या ये जोरदार काम बताया है।
और बैठे बैठे जैसे बैठी हूँ तो कभी कुछ काम नहीं है तो अनुलोम विलोम भस्त्रिका, फिर मैंने भस्त्रिका पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट करना शुरू कर दिया।
हम्म,
तो अब जाके मैं तब से डॉक्टर के पास नहीं गई हूँ ना कुछ दवाई, आप ही के बस जो गिलोय वगैरह जो जो आप नया नया निकालते थे मैं वो खाती रहती थी ले लेके। <laughs> अभी मेरे बीच में जैसे मैंने खान पान में थोड़ा परहेज़ नहीं किया, और मेरी रसोलियाँ अभी तक देखो पच्चीस साल हो गए मेरे बड़े बेटे को, तब से मैं ना डॉक्टर के पास गई हूँ ना कुछ हुआ ना मेरा कुछ प्रॉब्लम हो रही है। मेनोपॉज भी इतना अच्छी तरीके से हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई मुझे मेनोपॉज में भी।
क्या बात। नहीं तो ये बहनों को बहुत दिक्कत होती है, बच्चे जब होते हैं उस समय बच्चों को पैदा करना एक बहुत बड़ा उत्तरदायित्व और एक बहुत पेनफुल प्रक्रिया, और उस समय बहुत तरह के कॉम्प्लिकेशंस माँ बहन देते हैं डिलीवरी के बाद, फिर मेनोपॉज के समय, लेकिन सारी चुनौतियों से लड़ने की ताकत देता है आपको योग।
और मेरा और स्वामी जी मेरा मेरा Menses Period भी तीन दिन हो गया, जो ड्रॉप में आता था ना वो तीन दिन होने लग गया।
योग आपका हमसफर है। वो सब वो सब खुल गया। तो ये माँ बहन बेटियों को जो भी मासिक धर्म से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, 99% माँ बहन बेटियां उसको छुपाती हैं, ना हस्बैंड से बोलती हैं, इसको क्या कहना, परिवार में और किससे शेयर करें, बस सहती रहती है। सबसे ज़्यादा सहनशील इस धरती पर कोई जीवात्मा है तो वह माँ नाम का एक तत्व है एक, और उस माँ को कोई हिम्मत देता है अंदर से तो वो योग है, इसको कभी मत छोड़ना। चलो खुश रहो।
और हम घर में भी बच्चों को सारा, डॉक्टर के पास नहीं जाते हम लोग, घर में ही सब कुछ आपका जो जो नया नया निकलता रहता है लाते रहते हैं, लाते हैं, पूरा पतंजलि है हमारा घर।
घर में पतंजलि भरा हुआ है।
<laughs>
बच्चों को बुखार हो जाए तो गिलोय घन गिलोय घनवटी दे देते हैं, फेवोग्रिट दे देते हैं, टाइफोग्रिट, ये करना वो करना।
सारा उनको पता चल गया हमें क्या खाना है, सब अपने आप करते हैं, सब सब।
बच्चों को, परिवार को ना संभालना सीखो। चलो सुनीता, बहुत आशीर्वाद आपको। हाँ।